हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि योगिरी और डोरो गाड़ी चलाकर पहाड़ से गुजर रहे थे। इस दौरान डोरो को ड्राइव करने में काफी मुश्किल हो रही थी और वो लोग गिरते गिरते बचते हैं। तो वहीं योगिरी वो तो घोड़े बेच के सो रहा था मस्ती में, और तभी उनके सामने एक काफी बड़ा पत्थर आ जाता है और ये सीन यहीं पर कट होता है। तो अगले सीन में हम योगिरी के सपने में देखते हैं जहां एक लड़की उसे हैंडशेक करना सिखा रही थी। आगे हम उसी लड़की को देखते हैं जो कि एक जगह पर इंटरव्यू देने आई हुई होती है। उसके कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा होता है कि अगर इस जॉब में मेरी जान भी चली गई तो उसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं है। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि उसका नाम असाका है। आगे फिर एक आदमी असाका को लेकर कहीं पर जा रहा होता है और रास्ते में असाका पूछती है कि यहाँ पर मेरा क्या काम होने वाला है, जिस पर वो आदमी कहता है कि तुम्हें एक मॉन्स्टर की देखभाल करनी होगी। ये सुन के असाका के होश उड़ जाते हैं। आगे वो आदमी बताता है कि हम लोग यहाँ पर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं जिससे सोसाइटी का भला हो सके। ये सब सुनने के बाद असाका पूछती है कि हम लोग अभी कहाँ जा रहे हैं, जिस पर वो आदमी कहता है कि क्या तुम्हें अल्फा ओमेगा के बारे में पता है? ये एक टेस्ट सब्जेक्ट का कोड नेम है जिसका तुम ख्याल रखने वाली हो। ये सुनकर असाका पूछती है कि तुम जिस टेस्ट सब्जेक्ट की बात कर रहे हो वो इंसान ही है ना, जिस पर वो आदमी कहता है कि मैंने उसे खुद कभी देखा नहीं है इसलिए मुझे नहीं पता। हाँ, लेकिन मैं सिर्फ इतना जरूर जानता हूँ कि अल्फा ओमेगा जिसे चाहे उसे मार सकता है। जिसे सुनकर असाका तो डर जाती है और पछताने लगती है, हे भगवान, मैंने ये जॉब क्यों ली। इसके बाद वो दोनों एक रूम में आते हैं जहां वो आदमी असाका को एक पेपर देकर कहता है कि इसके आगे तुम्हें खुद ही जाना होगा और इस पेपर में तुम्हारे लिए इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। इतना कहकर वो आदमी तो वहां से चला जाता है। जिसके बाद जब असाका सामने एक लोकर जैसा डोर ओपन करती है तो वो एक अंडरग्राउंड आर्टिफिशियल जगह पर आ जाती है जहां उसके सामने एक घर होता है। असाका उस घर के अंदर जाकर आवाज लगाती है, कोई है यहाँ पर, कोई है क्या? लेकिन उसे कोई जवाब ही नहीं मिलता। तो फिर जब वो एक दरवाजा खोलती है तो देखती है कि वहाँ पर एक बच्चा बैठा हुआ था जो कि और कोई नहीं बल्कि योगिरी ही होता है। अब उसे देखते ही असाका उसके पास जाकर उसे अपने कंधे पर उठा लेती है और कहती है कि इतने प्यारे बच्चे को ऐसे अंडरग्राउंड में रखने की कोई जरूरत नहीं है। और वो उसे लेकर उस घर से बाहर आती है और कहती है कि तुम्हें बाहर खेलना चाहिए, मस्ती करनी चाहिए। तभी योगिरी असाका की तरफ इशारा करके मरने के लिए कहता है, लेकिन असाका को नहीं बल्कि उसके पीछे खड़े एक डेविल को। आगे योगिरी कहता है, लगता है ये डेविल आपकी शेडो में छुपा हुआ था। ये लोग आमतौर पर मुझे मारने के लिए आते रहते हैं। वैसे मुझे अभी खेलने में दिक्कत तो कोई नहीं है, मगर अभी रात होने वाली है, तो क्या मैं कल खेल सकता हूँ? जो सुनकर असाका उससे माफी मांगती है और उससे हाथ मिलाकर कहती है कि मैं असाका हूँ, तुम्हारा नाम क्या है? जिस पर योगिरी कहता है, कि सब मुझे अल्फा ओमेगा अल्फा ओमेगा यही कहकर बुलाते हैं, वैसे मुझे ना काफी भूख लगी है। इसके बाद वो लोग घर के अंदर आते हैं जहां असाका उसे कप नूडल्स बनाकर देती है, जिसे खाते ही योगिरी कहता है कि मैंने ऐसा कुछ पहले कभी नहीं खाया। तभी असाका उससे कहती है कि मैं आज से ना तुम्हें योगिरी कहकर पुकारूंगी, जो सुनकर योगिरी काफी खुश हो जाता है। इसके बाद असाका उसका हाथ पकड़कर कहती है कि ऐसे हाथ मिलाने को हैंडशेक कहते हैं। तभी डोरो उसे नींद से जगा रही थी और जगा भी देती है। वो कहती है कि अभी हम और आगे नहीं जा सकते हैं। ये सुनकर योगिरी पूछता है, अच्छा वैसे हम रॉयल कैपिटल में क्यों जा रहे हैं? जिस पर डोरो चिल्लाते हुए कहती है कि तुम ये बात अभी पूछ रहे हो, तुम ये निकलने से पहले भी तो पूछ सकते थे। तो योगिरी कहता है, अरे हाँ याद आया याद आया, हमारा मकसद अपने वर्ल्ड में वापस जाने का है और उसे पूरा करने के लिए हमें शीला से बात करनी पड़ेगी, ठीक कहा ना? इसके बाद वो लोग गाड़ी लेकर वहां से जाने लगते हैं, मगर तभी उनकी गाड़ी एक ड्रैगन से टकरा जाती है और वो ड्रैगन उनके ऊपर अटैक कर देता है, जिसे योगिरी एक शब्द बोल के वहीं का वहीं मार देता है। लेकिन हम देखते हैं कि आगे वहां पर काफी सारे ड्रैगन्स आ जाते हैं जो उन पर एक साथ अटैक कर देते हैं, जिस पर योगिरी कहता है कि तुम सब के सब मर जाओ। और तो क्या फिर सारे के सारे ड्रैगन एक मच्छर की तरह धमाधम धमाधम नीचे गिर के मर जाते हैं। तभी वहां पर एक और गोल्डन कलर का ड्रैगन उनके सामने आता है, जिसे देखकर योगिरी कहता है कि मुझे नहीं लगता कि यह हमें नुकसान पहुंचाना चाहता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो ड्रैगन पतली गली पकड़कर निकल लेता है। ये देखकर योगिरी पीछे से उस पर आवाज लगाता है, सुनो अगर अपनी भलाई चाहते हो तो यहाँ पर वापस आ जाओ, वरना मैं तुम्हें तुम्हारे बाकी साथियों के पास भेज दूंगा। और ये सुनते ही वो ड्रैगन वहीं का वहीं रुक जाता है। तो आगे हम देखते हैं कि वो खतरनाक ड्रैगन अब एक छोटी सी बच्ची में ट्रांसफॉर्म होकर योगिरी के सामने बैठकर आंसू टपका रहा होता है। आगे जब योगिरी उससे उन पर अटैक करने की वजह पूछता है तो वो कहती है कि मैं तो बस आप लोगों को टेस्ट कर रही थी कि आप लोग स्वॉर्ड मास्टर से मिलने के लायक हो भी या नहीं। ये सुनकर योगिरी कहता है कि स्वॉर्ड मास्टर वो क्या होता है, जिस पर वो ड्रैगन कहती है कि क्या तुम यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर से मिलने नहीं आए? तो योगिरी कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, हम तो सिर्फ रॉयल कैपिटल के लिए जा रहे थे। और बस इतना कहकर योगिरी वहाँ से जाने लगता है। पर तभी वो ड्रैगन उससे कहती है कि प्लीज मेरे साथ चलो, हमें टैलेंटेड कैंडिडेट की काफी ज्यादा जरूरत है, हमारे स्वॉर्ड मास्टर एक मजिशियन को टक्कर दे सकते हैं।
यह सुनकर योगिरी सोचता है कि अगर ऐसी बात है तो शायद वो हमें हमारी दुनिया में वापस जाने का तरीका भी बता सकता है। यह सुनकर वो ड्रैगन काफी खुश हो जाती है और कहती है कि मेरा नाम अटिला है, मैं तुम लोगों को रास्ता दिखाऊंगी। इसके बाद वो लोग फॉरेस्ट के अंदर जाते हैं जहाँ पर काफी सारे लोग होते हैं। अटिला बताती है कि ये सब एक स्वॉर्ड्समैन है जो कि नेक्स्ट स्वॉर्ड मास्टर बनना चाहते हैं और आज हम डिवाइन किंग के अगले नाइट को ढूंढ रहे हैं। और तभी वहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर आते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर काफी सारे लोग जमा हो गए हैं, इसलिए एक दूसरे को मारना स्टार्ट कर दो जब तक कि मैं रुकने के लिए नहीं बोल देता। और अगर 10 मिनट के अंदर तुम में से आधे से ज्यादा लोग नहीं मरते हैं तो सब के सब डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तभी योगिरी कहता है कि मुझे डिस्क्वालीफाई होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो क्या मैं जा सकता हूँ? जिस पर स्वॉर्ड मास्टर कहता है कि अगर तुम में से एक भी यहाँ से निकलता है तो सारे के सारे डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। और फिर इसके बाद क्या, सब लोग आपस में फाइट करने लगते हैं और तभी कुछ लोग योगिरी के ऊपर भी अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जिन्हें योगिरी मारने वाला होता है कि एक दूसरा लड़का आकर उन्हें बचा लेता है। इसके बाद वो योगिरी से कहता है कि तुम लोग तो बस यहाँ से गुजर रहे थे, है ना? आप लोगों को तकलीफ देने के लिए माफी चाहता हूँ, पर क्या तुम लोग मेरे साथ चल सकते हो? तभी वहाँ पर एक और लड़का आता है जिसकी हाफ बॉडी कट चुकी थी। वो चिल्लाते हुए डोरो से कहता है कि प्लीज मुझे तुम्हारे पैरों के पास जो स्टोन गिरा हुआ है वो पकड़ा दो। और जैसे ही डोरो उसे वो स्टोन देती है, वो लड़का बिल्कुल ठीक होकर खड़ा हो जाता है। आगे स्वॉर्ड मास्टर उन्हें एक दूसरी जगह पर जाने के लिए कहता है, जहां रास्ते में हमें सबका नाम भी पता चलता है। जिस लड़के ने योगिरी और डोरो को प्रोटेक्ट किया था उसका नाम रिक होता है और जो लड़का स्टोन से हील हो गया था उसका नाम लाइनेल होता है। आगे योगिरी रिक से पूछता है कि आखिर ये डिवाइन किंग कौन है, जिस पर रिक उसे बताता है कि डिवाइन किंग वो है जो सील किए गए डीमंस को संभालता है। हजारों सालों पहले डार्क गॉड को डिवाइन किंग ने खुद अपने हाथों से सील किया था और इसीलिए अभी अपने डार्क गॉड को वापस से जिंदा करने के लिए उसके फॉलोअर्स हर तरफ साजिश रच रहे हैं। तो वहीं इस तरफ डोरो लाइनेल से पूछती है कि वैसे तुमने उस टाइम जो स्टोन यूज किया था वो क्या था, जिस पर लाइनेल कहता है कि ये स्टोन ये मुझे किसी भी हालत में हील कर सकता है और तो और मुझे हर आधी रात को नए स्टोन्स मिलते हैं। इसके बाद उन लोगों के सामने एक बैरियर आता है और जब वो लोग उसके अंदर जाते हैं तो वहाँ पर एक काफी बड़ा टावर होता है। तभी मोको कहती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, यहाँ की हवा एकदम सही नहीं है। तभी एकदम से लाइनल वहाँ पर उल्टी करने लगता है। ये देखकर डोरो मोको से कहती है कि मुझे कुछ फील क्यों नहीं हो रहा है, जिस पर मोको कहती है कि मैं तुम्हें प्रोटेक्ट कर रही हूँ इसलिए। इसके बाद वो योगिरी से पूछती है तो योगिरी कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन उसका बर्ताव काफी अजीब लग रहा था। और तभी सब नोटिस करते हैं कि अटिला वहाँ से गायब हो चुकी थी और कहीं भी उसका कोई अता पता नहीं था। आगे सभी एक लिफ्ट से उस टावर के ऊपर जाते हैं जहाँ स्वॉर्ड मास्टर उन्हें टावर के पीछे देखने के लिए कहता है और बताता है कि ये इस दुनिया का अंत है। तभी डोरो कहती है कि मुझे वहाँ पर एक ब्लैक ड्रेस पहना हुआ मॉन्स्टर और एक व्हाइट ड्रेस पहनी हुई लड़की दिख रही है, जिस पर रिक कहता है कि वो स्वॉर्ड मास्टर और डार्क गॉड है। तभी प्रेजेंट स्वॉर्ड मास्टर कहता है कि इस दुनिया को एक ना एक दिन खत्म होना ही है और हम स्वॉर्ड मास्टर का काम इस पर सिर्फ नजर रखने का है। तभी पीछे से एक लड़की कहती है कि अगर हमने उन्हें हरा दिया तो सारी मुसीबत खत्म हो जाएगी, है ना। और इतना कहते से ही वो वहाँ पर एक अटैक भी कर देती है, लेकिन जैसे ही उसका अटैक वहाँ तक पहुँचता है वो काफी ज्यादा स्लो हो जाता है, जिस पर स्वॉर्ड मास्टर बताता है कि वहाँ पर टाइम काफी स्लो चलता है, इसलिए जब तक तुम्हारा अटैक वहाँ तक पहुँचेगा तब तक तो सदियाँ बीत जाएगी। खैर अभी तुम लोगों का दूसरा टेस्ट स्टार्ट होगा। और फिर वहाँ एक दूसरी लड़की सबसे कहती है कि इस टेस्ट में तुम सबको 24 घंटे के अंदर टावर के छत से फर्स्ट फ्लोर तक जाना है और सबको टावर के अंदर ही रहना पड़ेगा। तो इस तरफ डोरो योगिरी से पूछती है कि क्या तुम अपनी एबिलिटी से डार्क गॉड को मार सकते हो, लेकिन ये बात भी तो है कि तुम्हारे पास उन्हें मारने की कोई वजह ही नहीं है। तभी डोरो योगिरी को देखती है तो उसके चेहरे पर ना एक अजीब सा एक्सप्रेशन होता है और वो डोरो के कान में कुछ बताता है जो सुन के डोरो काफी ज्यादा हैरान रह जाती है। अब उसने क्या बोला होगा यह तो हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेगा, क्योंकि ये एपिसोड तो यहीं पर खत्म होता है।